Hello trader, स्वागत है आप सभी का Bank Nifty Nifty के एक और एनालिसिस वीडियो में। सबसे पहले हम Bank Nifty का करेंगे एनालिसिस, उसके बाद हम निफ्टी का करेंगे एनालिसिस कि कल के दिन में हमें किस तरीके से काम करना है, क्या ट्रेंड रहेगा, कैसा माइंडसेट रखना है, कैसी साइकोलॉजी रहेगी और option chain के डेटा को भी हम साथ ही साथ एनालिसिस करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आज के Market को समझते हैं कि आज के Market में हमें लास्ट वाले एनालिसिस के हिसाब से किस तरीके से काम करना था। आज मैंने आपको लाइव Market में जो है टेलीग्राम पे जो है अपडेट दिया था कि हमें आज के Market में किस तरीके से काम करना है। तो आज के Market में हमने दो तीन चीज़ें सीखी हैं जो है आपको सीखना चाहिए, समझना चाहिए और उसको नोट करना चाहिए कि अगर आगे ऐसा होगा तो हमें इस तरीके से काम करना है। पहला चीज़ कि अगर Market का ट्रेंड अगर डाउन ट्रेंड है, ठीक है, ट्रेंड अगर डाउन ट्रेंड है या फिर अप ट्रेंड है, तो ट्रेंड के डायरेक्शन में अगर हमें एक इंपल्सिव मोमेंटम मिला हुआ है तो अगले दिन Market जो है होल्ड करेगा, या तो टाइम करेक्शन में जाएगा या तो प्राइस करेक्शन में जाएगा। इतना आपको हमेशा क्लियर होना चाहिए। तो जो लास्ट वाला ट्रेडिंग सेशन था उसमें Market जो गिरा हुआ था वो एक इंपल्सिव वेव था डाउन ट्रेंड का। तो उस इंपल्सिव वेव के बाद Market या तो टाइम करेक्शन में जाएगा, टाइम जो है बिताएगा उस वेव में जाएगा, या तो प्राइस वाले वेव में जाएगा। तो इसका मतलब सिंपल है कि हमारा माइंडसेट कैसा होना चाहिए। आज अगर ट्रेड करेंगे तो पिछले वाले Market में अगर लगातार Market गिरा हुआ है तो इसके बाद आज होल्ड करेगा टाइम में या तो प्राइस में। तो हमारा माइंडसेट होना चाहिए कि आज हमें इंपल्सिव वेव नहीं देखना है, मतलब आज Market नहीं गिरेगा, ऐसा हमारे माइंडसेट में होना चाहिए। अगर आपके माइंडसेट में ये होता तो आज आप जो है बीरिश ट्रेड नहीं लेते और आपका लॉस नहीं होता। पहला हम लोग क्या करते हैं कि हमारा लॉस नहीं हो जाए, ठीक है, लॉस हमारा ना हो, हमें डायरेक्शन फाइंड करना है, हम कहीं गलत डायरेक्शन में ट्रेड ना लें। मतलब अगर हमको डायरेक्शन पता है कि अगर Market में अगर डाउन जाने वाला है या फिर अप जाने वाला है तो हम वहां पर सही ट्रेड ले लेंगे, लेकिन हमें यह फाइंड करना है कि हमें किस साइड का ट्रेड नहीं लेना है ताकि हमारा लॉस जो है कंट्रोल में रहे। तो अगर आपको डाउन साइड का ट्रेड आज नहीं करना था, इसके पीछे का एक ही रीजन है, एक ही माइंडसेट आपके अंदर आना चाहिए कि कभी भी Market अगर लगातार यहां पर इंपल्सिव वे मूव कर गया है, देखिए लगातार Market ऊपर चला गया है, देखिए 800 1000 पॉइंट, तो अगले दिन Market होल्ड करेगा टाइम में या तो प्राइस में, ठीक है, तो फिर आपको अगले दिन ऊपर का ट्रेड नहीं लेना है, पहले ये कंट्रोल करना है। तो ऐसे ही आप यहां पर देखेंगे, हम इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ले चलते हैं Bank Nifty को, ठीक है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि जब Bank Nifty यहां से लगातार जो है डाउन साइड का मोमेंटम दिया है तो ये एक इंपल्सिव वेव हो गया, तो अगले दिन फिर से थोड़ी गिरेगा, यहां पर Market होल्ड करेगा टाइम में या फिर प्राइस में। तो हमने आपको मैसेज दिया कि आज जो वेव जाने वाली है ये वेव रहेगा कौन सा, प्राइस करेक्शन का वेव रहेगा। अब जो प्राइस करेक्शन का वेव होता है वो कैसा होता है कि इस इंपल्सिव वेव का हम लोग फिबोनाची एरिया लगाते हैं, ठीक है।
फिबोनाची लगाते हैं तो अगर हम इस इंपल्सिव वेव का फिबोनाची लगाते हैं यहाँ पर, तो ये इस तरीके से कुछ आएगा। इसके ऊपर हमने डिटेल में कोर्स बनाया हुआ है फिबोनाची के ऊपर, आप जा करके इसको देख करके सीखिए, ठीक है। तो ये देखिए हमारा कौन सा एरिया है यहाँ पर, 61% या फिर 50%, ये दो मेजर एरिया हैं जहां से मार्केट प्राइस करेक्शन लेने आता है, ठीक है। तो यहां से आप देखोगे इंपल्सिव वेव आप मेजर किया, यहां पर आकर के मार्केट प्राइस करेक्शन पे अभी होल्ड किया है, जो लास्ट है 61%, ठीक है। तो आज कौन से वेव में मार्केट रहेगा पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, कैसे ट्रेड प्लान बनाते हैं। पहला रहेगा कि ट्रेंड क्या है, ठीक है, बड़ा ट्रेंड क्या है। दूसरा रहेगा कि ट्रेंड में कौन से वेव में मार्केट चल रहा है। वेव के बाद हम डिसाइड करते हैं कि हमारा रिस्क कहां पर बनने वाला है। इसके बाद हम वहां पर जो है एंट्री करते हैं, ठीक है। अगर इसको हम अगर यहां पर एक्सप्लेन करें तो ट्रेंड आपका मान लीजिए कि जो है डाउन ट्रेंड चल रहा है। वेव कौन सा है यहाँ पर, प्राइस करेक्शन में मार्केट चल रहा है, प्राइस करेक्शन, ठीक है। अब हमारा रिस्क क्या रहेगा, अगर हम वेब में इंपल्सिव वेब में ट्रेड करना चाहते हैं तो मतलब हम अब डाउन ट्रेड का ट्रेड लेते हैं तो हमारा रिस्क यहां बनता है रेजिस्टेंस। लेकिन हम कौन से वेब में आज थे, हम प्राइस वाले करेक्शन वेब में थे, तो यहां पर हमारा रिस्क क्या बनता, सपोर्ट बनता। ये हमारा रिस्क बनता कि हम ट्रेंड के अगेंस्ट में अगर जा रहे हैं तो अगर हम 10 लॉट ट्रेड करते हैं तो यहाँ पर हम एक लॉट या फिर दो लॉट अपना पोजीशन साइज कम करेंगे और सपोर्ट हमारा रिस्क बनेगा। फिर हम एंट्री करेंगे कहाँ पर, हम सपोर्ट पे एंट्री करेंगे। अब आज के मार्केट में अगर हम प्राइस करेक्शन में जा रहे हैं तो हमारा सपोर्ट कहाँ का बनेगा उसको समझते हैं, ठीक है। तो हमारा सपोर्ट क्या बनता, हमारा सपोर्ट बनता ट्रेंडिंग सपोर्ट बनता या फिर हॉरिजॉन्टल सपोर्ट बनता, ठीक है, ट्रेंडिंग सपोर्ट या फिर हॉरिजॉन्टल सपोर्ट बनता। अब आज ये जो हमने लेवल दिए थे कि इसको ब्रेकडाउन करेगा तो हम जो है नए इंपल्सिव वेव को ट्रेड करेंगे, लेकिन यहाँ पर फेल होता है, ठीक है, और मार्केट फिर से वापस वहां पर 51,000 का एसएल हंटिंग कर देता है, ठीक है। तो ये क्यों होता है इसको आगे हम डिस्कस करेंगे। पहले ये समझते हैं कि हम रिस्क कहां पर लेते हैं। सपोर्ट हमारे लिए रिस्क बनता तो हम यहाँ पर हॉरिजॉन्टल या फिर ट्रेंडिंग सपोर्ट का यहाँ पर रिस्क लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें एक ट्रेंड लाइन मिल रही है जिसका यहाँ पर मार्केट क्या करता है, ब्रेकआउट करता है, ठीक है। हमें क्या मिलता है, ट्रेंड लाइन मिलता है और इसका क्या करता है, मार्केट ब्रेकआउट करता है। तो ये देखिए हमारे लिए क्या है, एक जो है ट्रेंडिंग रेजिस्टेंस था। अब इसी ट्रेंडिंग रेजिस्टेंस को मार्केट हमें क्या करता है, यहां पर सपोर्ट लेकर के इसको ब्रेकआउट कर देता है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या बन जाएगा आज के मार्केट के लिए, सपोर्ट इंपॉर्टेंट बन जाएगा। तो ये हमारे लिए जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन था अब हमारे लिए सपोर्ट की तरह काम करना शुरू कर देगा। किसकी तरह काम करेगा, सपोर्ट की तरह काम करना शुरू करेगा। तो मतलब जब तक इसके ऊपर रहेगा तब तक हमारे लिए जो है एक जो है हमें अपॉर्चुनिटी बना रहेगा कि हम प्राइस करेक्शन में ही रहेंगे। अब क्या करना है, मान लीजिए ब्रेकआउट किया, अब आपने यहां कहीं ट्रेड कर लिया और इसके लो के नीचे आपका एसएल बना हुआ है, इतना बड़ा एसएल है, तो हमारा सपोर्ट ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सपोर्ट हमारा क्या बन गया, सपोर्ट ट्रेंड लाइन, या फिर यहां पर मार्केट जो कैंडल बनाया हुआ है, ये ब्रेकआउट किया हुआ है, ये हमारे लिए सपोर्ट बना।
तो जब तक इसके नीचे नहीं जाएगा तब तक हमारा स्टॉप लॉस नहीं हिट हुआ है, हम Market में यहाँ पर बने रहेंगे, ठीक है। अब ये तो बाद में आएगा। तो हमारा सबसे पहले हमारा क्या होना चाहिए, एक माइंडसेट कि भाई हम जो है प्राइस करेक्शन वेव में है तो हम एक लॉट से ट्रेड करेंगे और ऊपर का ही ट्रेड करेंगे, क्योंकि अगर पहले Market गिरा हुआ है तो आज नहीं गिरेगा, आज टाइम में जाएगा तो प्राइस में जाएगा। तो प्राइस में जाएगा कैसे कंफर्म हो गया, Market यहाँ सपोर्ट बदलना शुरू कर दिया तो ये प्राइस में जाएगा। अगर इसी रेंज में रहता तो ये टाइम में जाता, प्राइस में जाएगा, ये कंफर्म हो गया। तो हमें हमेशा सपोर्ट पे काम करना है और ऊपर के साइड का ट्रेड लेना है जहां तक इसका प्राइस करेक्शन जाने वाला है, ठीक है। अब हमारे ये सपोर्ट ट्रेंड लाइन ये बन चुका है। अब ये क्या कर रहा था कि यहां से हमें एक सपोर्ट मिल रहा था, सपोर्ट ट्रेंड लाइन ये भी मिल रहा था हमें, ठीक है, ये भी हमें एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन मिल रहा था यहां पर। तो क्या हम इस सपोर्ट ट्रेंड लाइन पर भी बाई करते, देखिए ये सपोर्ट ट्रेंड लाइन पर भी बाई करते, तो अगर हम यहां पर बाई करते तो हमारा यहां पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चला गया, ठीक है, तो हमारा यहां पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चला गया। आपको यहां पर 3 कैंडलों का अच्छा मोमेंटम यहां पर देखने को मिलता। इसके बाद हमने मैसेज आपको डाला टेलीग्राम पे कि अगर हम इसको ब्रेकडाउन कर देते हैं सपोर्ट ट्रेंड लाइन को, तो यहां पर इंपल्सिव प्राइस करेक्शन कंप्लीट होकर के Market नीचे जाना शुरू कर देगा, लेकिन ये फेल हो जाता है। आप लोग उस मैसेज को ध्यान से अगर पढ़ोगे तो उसमें हमने लिखा था कि जब तक इस सपोर्ट ट्रेंड लाइन का Market ब्रेकडाउन नहीं करता है और बियरिश प्राइस एक्शन बना करके, कैसा बियरिश, ठीक है, प्राइस एक्शन बना करके ही ब्रेकडाउन करे तो ही हम यहाँ पर इसको गुड ब्रेकडाउन मानेंगे और नीचे की साइड में हम एक नए इंपल्सिव वेव को ट्रेड करेंगे। आप लोग मैसेज आकर के फिर से देख लेना टेलीग्राम पे। अब ध्यान देना कि Origanal Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिलेगा। मैं कोई कॉल टिप नहीं देता हूं, सिर्फ एजुकेशन देता हूं। तो देखिए जो मेरे नाम से कॉल टिप दे रहा है वो फ्रॉड है। जो भी मेरा ओरिजिनल चीजें हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगी, जाकर के ज्वाइन कर लेना। तो ये एक फेक ब्रेकडाउन होता है क्योंकि ये बेरिश प्राइस एक्शन बना करके ब्रेकडाउन नहीं करता है, ठीक है। अब ध्यान देना इस चीज को कि हमें ऊपर का ही ट्रेड क्यों करना है आज, ये हमें क्लियर हो गया है। तो जब ये फेक ब्रेकडाउन हो गया है तो हमें रिवर्सल प्लान करना है और यहां पर आप देखोगे रिवर्सल हमें मिल गया है, एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म किया है, ठीक है। अब ये फॉर्म कहां पर किया है, वही जो हमारे लिए सपोर्ट ट्रेंड लाइन बन रहा था, वो हमारे लिए सपोर्ट ट्रेंड लाइन बन रहा था। ये एक कंफर्म जो है एंट्री होती है कि आप जैसा माइंडसेट रखे हो कि हम प्राइस वेब में हैं, ठीक है, प्राइस करेक्शन वाले वेब में हमें ऊपर का ट्रेड करना है, डाउन का तो करना नहीं है क्योंकि ये प्राइस वेब में जाएगा और पास में इसका 51,000 का साइकोलॉजिकल लेवल मिल रहा है तो चांसेस है कि इसका ऐसा लंटिंग हो जाएगा। और यहाँ पर एक फेक ब्रेकडाउन मिलता है और ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन हमारे लिए सपोर्ट में बदला है और यहीं पर बुलिश इंगल्फिंग कैंडल बनता है, ठीक है। तो Market यहाँ से शूट करेगा। अब ये फेक ब्रेकडाउन क्यों हुआ, क्योंकि बेरिश प्राइस एक्शन बनाया ही नहीं, इसने इंपल्सिव वेव दिया, ठीक है। अब देखोगे Market नया हाई लगा रहा है, यहाँ नया हाई लगाया, नया हाई लगा, नया हाई लगाया और इसको डायरेक्ट ब्रेकडाउन किया है इंपल्स वेव में, ठीक है। अगर इसको ब्रेकडाउन इस तरीके से करता है ये कि इंपल्सिव वेव बनाया, फिर यहाँ आकर होल्ड करता, फिर थोड़ा ऊपर जाकर के तब इसको ब्रेकडाउन करता, तो मतलब नया हाई न लगा करके अगर ब्रेकडाउन करता ट्रेंड लाइन को तो ये बेरिश प्राइस एक्शन बना करके ब्रेकडाउन होता। इसने क्या किया है, नया हाई लगा करके डायरेक्ट ब्रेकडाउन किया है, तो ये हमारे लिए एक फेक ब्रेकडाउन रहेगा, ये एक प्रॉफिट बुकिंग है, ठीक है, किसकी प्रॉफिट बुकिंग है? जो लोग यहाँ से पुट राइट किए थे, जो लोग पुट राइट किए थे लोग प्रॉफिट बुक किए हैं, वापस से फिर से मौका मिल गया लोगों को यहाँ पर पोजीशन बनाने के लिए, फिर से Market लगातार जो है 51,000 का एसएल हंटिंग हो गया। तो ये ओवरऑल आज का जो है ट्रेड था, माइंडसेट कैसा रखना था, रिस्क क्या है आपका, सपोर्ट रिस्क बन रहा था, पोजीशन साइज कम करके चल जाते कोई दिक्कत नहीं है, बस इस तरीके का माइंडसेट बना करके हमें यहाँ पर ट्रेड करना था। और सबसे बड़ी बात कि हमने आपको option chain में सिखाया हुआ है कि ऐसा कभी नहीं दिखता है कि ओपन इंटरेस्ट जो है change in Y, change open interest जो चेंज इन वाई होता है वो ओटीएम के माइनस होना शुरू हो जाए। जैसा अगर ऐसा कभी दिख गया तो समझ जाना कि उस डायरेक्शन में वन वे मोमेंटम जाएगा Market में। अगर ये कॉल साइड में हो रहा है तो कॉल साइड में Market जाएगा वन वे, अगर ये पुट साइड में हो रहा है तो पुट साइड में जाएगा Market वन वे। तो ये भी आज आपको सीखने वाली बात है। पहला आपने क्या सीखा कि Market अगर इंपल्स पे मूव दिया है तो अगले दिन उस डायरेक्शन में नहीं जाएगा, होल्ड करेगा प्राइस या फिर वेव में। ठीक है, दूसरा चीज कि आप यहाँ पर फेक ब्रेकडाउन कैसे आइडेंटिफाई कर रहे हो या फिर फेक ब्रेकआउट कैसे आइडेंटिफाई कर रहे हो, ये चीज सीखा। तो ये Market नया हाई लगा करके ही ब्रेकडाउन कर दिया, नया हाई न लगाता तब ब्रेकडाउन करता तो रियल होता। तो पहला यहाँ पर लास्ट हाई लगा, फिर नीचे आकर के यहाँ पर फिर ब्रेक करता, तो ये नया हाई नहीं लगा Market में, तो ये हमारे लिए गुड ब्रेकडाउन होता। इसके बाद आपने सीखा कि अभी option chain में बताएंगे कि क्यों ओटीएम में कॉल माइनस चल रहा था, सब लोग डर के निकल रहे थे पोजीशन, इसलिए जो है वहां पर शॉर्ट कवरिंग आई है। ठीक है, अब शॉर्ट कवरिंग आ गई है, अब हमें क्या करना है, फेक ब्रेकडाउन होते ही अपने सपोर्ट लाइन को शिफ्ट कर देंगे। तो हमें एक सपोर्ट लाइन यहाँ पर मिल गया है। ठीक है, सपोर्ट लाइन हमें मिल गया है। आते हैं वापस 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे और हमें आगे कैसे ट्रेड करना है उसको हम यहाँ पर समझेंगे। बड़े टाइम फ्रेम पे हमारे लिए इस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है और ये हमारे लिए सपोर्ट ट्रेंड लाइन है। ठीक है, और अब बड़े टाइम फ्रेम पे ले चल के आपको दिखा देते हैं यहाँ पर Bank Nifty में कि बड़े टाइम फ्रेम पे हम रेजिस्टेंस सपोर्ट लाइन को बीच में चल रहे हैं। तो ये हमारे लिए पूरा एक जो है इंपल्स वेव है, हम लोग इसमें इस तरीके से चल रहे हैं। आप देखोगे ट्रेंड बिल्कुल क्लियर रहता है और इस तरीके का आपको Market जो है प्राइस करेक्शन, टाइम करेक्शन में कंफ्यूजिंग वेव में चल रहा होता है। तो ये हमको पता चल गया रेजिस्टेंस सपोर्ट। ऊपर वाला हमारे लिए क्या है, वीकली रेजिस्टेंस है, ये हमारे लिए वीकली जो है सपोर्ट है। ये पूरा आपको क्लियर हो गया। अब आते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे, अंदर में घुसते हैं ताकि हमें जो है आगे की प्लानिंग पता चले। ठीक है, अब फिर से वही हम बोलेंगे कि इस सपोर्ट लाइन को 1 2 3 4 5, 5 वेव बनाएगा इसमें। इस सपोर्ट लाइन को जब तक बेरिश प्राइस बना करके ब्रेकडाउन नहीं करता है तब तक हम इस इंपल्सिव वेव के बाद इसको प्राइस करेक्शन कंप्लीट नहीं मानेंगे और तब जाकर के नया हमें इंपल्सिव वेव मिलने वाला है। तो हम लोग सेल साइड का प्लान तब तक नहीं करेंगे जब तक सपोर्ट ट्रेंड लाइन का यहाँ पर बेरिश प्राइस एक्शन बना करके ब्रेकडाउन नहीं करता है, ऐसा माइंडसेट तब हम रखेंगे। ठीक है, और इसके बीच में हम लोग क्या करेंगे, इसके बीच में हम इसी डायरेक्शन को फॉलो करते रहेंगे और इसको ब्रेकडाउन करते ही हम लोग जो है नया इंपल्सिव वेव देखेंगे। और इसको अगर ये ब्रेक कर देता है तो फिर ये एक जो है ट्रेंड फेक ट्रेंड था और Market यहाँ पर जो है 51,500 का जो ट्रेंड लाइन आ रहा है वो हमको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। इसके बाद वो यहाँ पर टाइम बिताया करके फिर ब्रेकआउट करेगा तो फिर नया ट्रेंड हमें आगे देखने को मिलेगा। तो सिंपल है, ट्रेड कैसे करेंगे, फ्लैट ओपन होते ही हम यहाँ पर सपोर्ट पे लेकर के बाई करते रहेंगे, ठीक है। इसको जैसे ही ब्रेक करेगा यहाँ पर हम 51,500 का टारगेट रखेंगे, तो यहाँ पर हम जो है बायर्स के कंट्रोल में रहेंगे, और इसको ब्रेकडाउन करेगा तो हम यहाँ पर सेलर के कंट्रोल में आ जाएंगे। फिर ये हमारा लास्ट रेजिस्टेंस है जो ट्रेंड आ रहा है, इसको जब ऊपर जाएगा तब हम यहाँ पर हमें जो है बायर्स का कंट्रोल आएगा, बाई ऑन डिप का Market रहेगा, मतलब अप ट्रेंड शुरू होगा। इसके ऊपर क्या होगा, अप ट्रेंड शुरू होगा। तो अब यहाँ पर डाउन ट्रेंड शुरू हो गया है, ऐसा कंफर्म करने के लिए यहाँ पर ब्रिज प्राइस एक्शन बनना चाहिए, तब ब्रेकडाउन करे, तब हमारे लिए ये रियल ब्रेकडाउन रहेगा। अब मान लेते हैं गैप ओपन हो गया तो क्या करेंगे, तो ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है, ठीक है, जहां से Market नया हाई नहीं लगाया है, ठीक है, इसके ऊपर अगर ये गैप अप ओपन होता है तो हमारे लिए क्या बन जाएगा, सपोर्ट बन जाएगा, और 15 मिनट अगर सस्टेन करेगा तो पहला टारगेट हमारा 51,500 का हो जाएगा, ठीक है। और इसी सपोर्ट पे हमारा रिस्क बनेगा, हम सपोर्ट का रिस्क लेंगे और यहाँ से हम बाई करेंगे। तो 51,250 के ऊपर हम 51,500 का टारगेट देख लेंगे Bank Nifty में, अगर गैप ओपन होता है तो। अगर बड़ा गैप ओपन हो गया, मानते हैं 51,500 के आसपास ही ओपन हो गया, तो हमारे लिए रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन ये रहेगा, सपोर्ट ट्रेंड लाइन ये रहेगा। तो हम क्या करेंगे, इसी रेजिस्टेंस सपोर्ट को ट्रेड करेंगे, ठीक है, इसी रेजिस्टेंस सपोर्ट को ट्रेड करेंगे। बड़ा गैप ओपन होगा तो ये सपोर्ट पे हम बाई करने की कोशिश करेंगे, जो ट्रेंड लाइन हमारे लिए सपोर्ट रहेगा 51,250 का लेवल, ठीक है। इसका मतलब Market एक फेक ट्रेंड हमें यहाँ पर दिखाया था, अगर इसके ऊपर गैप अप बड़ा होता है तो। अब 500 से ज़्यादा अगर गैप अप हो गया Bank Nifty में, ठीक है, 500 ज़्यादा अगर गैप डाउन ओपन हो गया तो हम लोग नज़दीकी रेजिस्टेंस और सपोर्ट को ट्रेड करते हैं। बड़े गैप अप में हमारे लिए सपोर्ट ये बनेगा, रेजिस्टेंस अगला हमारा बन जाएगा 52,000 का, तो हमारे लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस बन जाएगा। बड़े गैप डाउन में हमारे लिए रेजिस्टेंस हो जाएगा 51,200 का, ठीक है, और सपोर्ट हमारे लिए बन जाएगा यहाँ पर 50,250 का, जो नीचे सपोर्ट लगाया है। तो अगर गैप डाउन ओपन होता है तो Market को नज़दीक कौन रहेगा, सपोर्ट रहेगा, तो यहाँ पर 50,000 का एसएल हंटिंग कंफर्म हो जाएगा। अगर Market में बड़ा गैप ओपन होता है तो नज़दीक में कौन रहेगा, 52,000, तो कंफर्म इसका एसएल हंटिंग ऊपर हो जाएगा। तो Market को जो पास मिलेगा Market उधर मूव करने की कोशिश करेगा। अगर रेजिस्टेंस पास मिल रहा है तो रेजिस्टेंस की तरफ मूव करने की कोशिश करेगा, सपोर्ट अगर मिल रहा है तो सपोर्ट की तरफ मूव करने की कोशिश करेगा। ऐसे ही आज Market में क्या हुआ था, अगर हमको कंफर्म हो गया प्राइस करेक्शन है, अगर Market ट्रेड कर रहा है 50,750 800 के बीच में, तो 51,000 पास में मिल रहा था साइकोलॉजिकल लेवल, जिसका एसएल हंटिंग यहाँ पर कंफर्म हो गया था, ठीक है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर Bank Nifty में ट्रेड करना है। nifty 50 को देखते हैं। nifty 50 में सिंपल था कि nifty 50 को हम लोग किस तरीके से देख रहे थे आज के दिन। यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर <clears throat> nifty 50 का जो ये पूरा इंपल्सिव वेव है और ये पूरा एरिया हम लोग मान रहे थे कि ये पूरा एरिया Market जो है ट्रेंड को जो है कंटिन्यू करेगा या फिर नहीं करेगा, हमें यहाँ पर प्राइस एक्शन के तौर पे बताने वाला है। तो इसलिए हम लोग इस पूरे एरिया को मतलब 25,000 से लेकर के और ये जो लो लगा है यहाँ पर 24,800 के करीब ये लो, तो 24,800 और 25,000 ये 200 पॉइंट का जो रेंज रहेगा, यहाँ पर हम लोग एक रेंज डायरेक्शन को ट्रेड करने वाले हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस को। 25,000 के ऊपर अगर Market 15 मिनट सस्टेन करेगा तो यहाँ पर बाई ऑन डिप की स्ट्रेटेजी पर काम करेंगे, और 24,800 के नीचे अगर Market 15 मिनट सस्टेन करेगा तो हम लोग सेल ऑन राइज की स्ट्रेटेजी पर काम करेंगे। फ्लैट अगर ओपन होता है तो हम लोग यहाँ पर ऑप्शन सेलिंग करेंगे रेजिस्टेंस और सपोर्ट को लेकर के OTM के स्ट्राइक प्राइस पे। गैप अप ओपन होगा तो 15 मिनट सस्टेन करने देना है, ठीक है, और यहाँ पर और इसके सपोर्ट के नीचे 15 मिनट सस्टेन करने देना है तो हम सेलर के कंट्रोल में आएंगे, ठीक है। और यहाँ पर कहीं भी ओपन होते हैं हम लोग इसी रेजिस्टेंस सपोर्ट को ट्रेड करते रहेंगे। तो ये इंपल्सिव वेव हो गया, ये पूरा इसका रेंज करेक्शन हो गया। और इसका प्राइस करेक्शन कहाँ पे आएगा, इसके ऊपर अगर Market सस्टेन कर जाता है तो यहाँ पर इसके ऊपर प्राइस करेक्शन फेल होगा, Market को रेजिस्टेंस पास मिलना शुरू होगा, तो रेजिस्टेंस को Market तोड़ना शुरू करेगा। इसके नीचे चलता है Market तो यहाँ पर इसके नीचे अगर चलेगा तो यहाँ पर Market को सपोर्ट पास मिलेगा, सपोर्ट को तोड़ना शुरू कर देगा। तो ये हम ट्रेंड को यहाँ पर क्लियर आपको समझा दिए हैं कि 24,800 25,200 के बीच में रेंज करेक्शन, इसके ऊपर बाई ऑन डिप, इसके नीचे सेल ऑन राइज, यहाँ पर ऑप्शन सेलिंग, ठीक है। गैप अप गैप डाउन के साथ में 15 मिनट सस्टेन करना चाहिए आपके लेवल के ऊपर, तो हम वहाँ पर हमको एक रिस्क मिल जाएगा। अब ध्यान देना कि लोग बोलते हैं कि हमें एंट्री कैसे करना है। एंट्री का हमने तरीका आपको बताया हुआ है। एंट्री हमें वही करना है जहां पर हमने डिसाइड किया है कि अगर हम गलत होते हैं तो हमारा यहां पर लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो डाउन ट्रेंड में हमारे लिए रिस्क क्या बनता है, रेजिस्टेंस, और अप ट्रेंड में हमारे लिए रिस्क क्या बनता है, सपोर्ट। तो सपोर्ट का ही रिस्क लेकर के हम आगे ऊपर का ट्रेड कर लेंगे, और अगर हमको डाउन साइड का ट्रेड लेना है तो हमारा रिस्क क्या बन रहा है, रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस का रिस्क लेकर के हमें डाउन साइड का ट्रेड लेना है। तो सपोर्ट पे बुलिश प्राइस बनेगा तो अप ट्रेंड में काम करेंगे, रेजिस्टेंस पर अगर बेरिश प्राइस बनता है तो डाउन ट्रेंड में हम उसको सेल ऑन राइज करेंगे। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस हमारा रिस्क बनता है। अगर आपके Market उस लेवल पर है तो आप रिस्क वहां पर लेना बनता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर इसके ऊपर जाता है Market तो ये रेजिस्टेंस हमारे लिए सपोर्ट बन जाएगा, हमें बाई करना है तो इसी सपोर्ट का हमारा रिस्क रहेगा, ठीक है। अगर इसके नीचे Market निकलता है तो ये हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस बन जाएगा, ये रेजिस्टेंस हमारा रिस्क रहता है डाउन ट्रेंड का, तो हम यहाँ पर ट्रेड ले लेंगे। अभी भले ही हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाए, लेकिन हमको ट्रेड में इंटर इसी प्रोसेस पे करना है। option chain के डेटा को देखते हैं तो अब वही जो आपको बताने वाले थे शॉर्ट कवरिंग, ठीक है। ये जब कभी भी आपको अगर दिख जाए तो आप इसको छोड़ना नहीं। मैंने option chain वाले कोर्स में आपको समझाया हुआ है, ऐसा कभी जल्दी दिखता नहीं है, लेकिन अगर दिखता है तो इसको आपको छोड़ना नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे प्राइस प्लस में है, लेकिन ये वाला कंडीशन दिखना कि OTM के स्ट्राइक प्राइस से सारे कॉल राइटर अपनी पोजीशन काट रहे हैं, माइनस में है। ये आपको जो है काफी दिन बाद 2-3 महीने बाद देखने को मिल रहा होगा कि OTM के स्ट्राइक प्राइस में माइनस दिख रहा है कॉल साइड में।
तो जिधर ये माइनस दिखेगा, ये प्लस दिखेगा, उधर समझ जाना कि वन वे मोमेंटम है। इसका मतलब ये हमें जो है कॉल साइड में ही जाना था डीप आने पर। तो इसको बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग। शॉर्ट कवरिंग कहाँ हो रही है? कॉल में हो रही है। तो इसको बोलते हैं कि अगर जो लोग कॉल बेच के चल रहे थे वो लोग अब डर रहे हैं, इसका मतलब वो अगर डर रहे हैं तो पोजीशन काटेंगे। तो यहाँ पर वो लोग पोजीशन काट रहे थे इसलिए माइनस हो रहा था। तो सारे कॉल राइटर जो है लास्ट वाले मार्केट में कॉल राइट किए थे, मार्केट गिरा था, अब वही पोजीशन काट रहे हैं वापस, तो इसलिए वी शेप में रिकवरी हो गई मार्केट की। तो ये बहुत अच्छा साइन है लाइव मार्केट में कि शॉर्ट कवरिंग हो रही है, ठीक है। ये अगर आपको पुट में दिख गया तो पुट में मार्केट वन वे जाएगा, लेकिन ये आपको 2-3 महीने बाद बहुत कम देखने को मिलता है। जब ऐसा देखने को मिले, समझ नोट कर लो, यही वाला नोट कर लो कि प्राइस अगर ग्रीन में है तो प्लस मानेंगे और वाई अगर बगल में माइनस लिखा है तो माइनस मानेंगे। इसको बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग। ये कभी भी दिख गया तो उसी तरफ डायरेक्शन जाएगा। अगर कॉल में दिख गया तो कॉल में जाएगा मार्केट, पुट में दिख गया तो पुट में जाएगा, लेकिन जल्दी दिखता नहीं है। और यहाँ पर आप देख रहे हो पुट को शॉर्ट कर रहे थे लगातार, तो इसको बोलते हैं पुट को शॉर्ट करना। पुट बेच रहे हैं, कॉल से निकल रहे हैं, तो समझ जाओ कि पूरा मार्केट बुलिश था, ठीक है, क्योंकि ये वाला सीन आपको देखना था। ये मैंने लास्ट, क्योंकि आज मैं लेट आया था, लेट मैसेज किया और ये मैंने लास्ट में देखा, ठीक है। तो वहाँ पर हमने जो है, हमने भी पुट राइट किया था आज के मार्केट में, एक ही लॉट से किया था। और टोटल अगर आप देखोगे यहाँ पर 31 लाख जो है पुट राइट किया गया, 36 लाख यहाँ पर कॉल राइटर अभी भी बचे हुए हैं। तो कल देखेंगे कि लोग निकलेंगे कि और पोजीशन ऐड करते हैं। निफ्टी में देखते हैं, निफ्टी में क्या हुआ। निफ्टी में भी शायद जो है निफ्टी में निकल रहे हैं लोग, शॉर्ट कवरिंग कर रहे हैं किसी किसी स्ट्राइक प्राइस से, जैसे यहाँ से निकले हैं, यहाँ से निकले हैं, तो 25,000 से निकल रहे हैं। तो हो सकता है कल 25,000 के ऊपर गैप ओपन हो जाए या फिर फ्लैट ओपन होकर तोड़ दे, क्योंकि 25,000 का रेजिस्टेंस मार्केट को पास में मिलेगा निफ्टी को, ठीक है। तो ये प्लानिंग हो सकती है। तो अभी फिलहाल हम इसको मानेंगे कि ये वाला देखिए, ये क्या है, प्राइस माइनस में है, जिसको ग्रीन होना चाहिए था, प्राइस माइनस में है ना। जब अगर ये प्लस में होता और ये सब माइनस में होते तो यहाँ पर भी शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलती है हमें। तो अभी फिलहाल इसको ध्यान नहीं देंगे। कल ध्यान में देना कि अगर ये सारे माइनस हो रहे हैं निफ्टी में और ये प्लस में आ गया है तो फिर ये वन वे मूव करेगा, 25,000 के साइकोलॉजिकल लेवल को ब्रेक करके ऊपर पहुंच जाएगा 25,200 के आसपास, ठीक है, जैसे आज Bank Nifty में हुआ है। और यहाँ पर पुट राइट किया गया है, पुट बेच रहे हैं, तो सेलर क्या कर रहे हैं, पुट बेच रहे हैं, कॉल साइड से निकल रहे हैं, ठीक है। तो ये उनका प्लानिंग चल रहा है। 31 लाख इधर है और 44 लाख इधर है, तो अभी यहाँ पर ज़्यादा है, लगभग 14 लाख, 30 10 40, 14 लाख ज़्यादा कॉल राइटर बचे हैं। कल ये 25,000 के नीचे अगर मार्केट खुलता है निफ्टी, तो फिर अगर वहीं बार बार होल्ड कर रहा हो, चार्ट पे ले चलते हैं। देखिए अब देखो 25,000 का रेजिस्टेंस यहाँ पर है। अगर कल निफ्टी 25,000 के नीचे यहाँ पर होल्ड कर रहा है, बार बार होल्ड कर रहा है, और ये रेजिस्टेंस पास में मिल जाएगा इसको, और इसका असर कटना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और अब option chain में आपको क्या दिखेगा, कॉल राइटर निकल रहे हैं, माइनस हो रहे हैं और प्राइस प्लस में आ जाएगा।
तो I hope आप समझ गए होंगे। कैसा लगा आपको ये एनालिसिस, आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, ये मेरा रिवॉर्ड है, जरूर लाइक करें अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है। और शेयर कीजिए उन दोस्तों जिनको इसकी ज़रूरत है। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।